मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल sikandar Classes पर। आज हम क्लास टेंथ के मैथ का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जितने भी क्वेश्चन बैंक में 2011 से लेकर 2020 तक जितने भी क्वेश्चन मैथ का पूछे गए हैं उसको हम लोग ईयर वाइज सॉल्व करेंगे, जिसमें से आज हम 2011 का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। 2011 का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आप लोग भी अपना अपना क्वेश्चन बैंक में अच्छे से मिला लें, क्योंकि क्वेश्चन बैंक में अधिकतर क्वेश्चन का आंसर जो है गलती रहता है, इसलिए आप लोग अच्छे से अपना अपना में मिला लेंगे। चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं। आज हम 2011 का सॉल्व करेंगे, इसके अगले वीडियो में दो हज़ार ग्यारह, 2012 का रहेगा। इसी तरह से हम 2020 तक पूरा सॉल्व कर देंगे। आप लोग अच्छे से मिला लीजिएगा, कहीं पर मिस्टेक हो जाए तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा। चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं। यदि आप लोग को यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह क्वेश्चन बैंक का 2011 गणित का पेपर हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। आप लोग अपना अपना अच्छा से मिला लेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या, निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है? तो जो रूट से पूरा पूरी बाहर निकल जाएगा वह क्या होती है? परिमेय होती है। तो रूट तीन को देखिएगा तो पूरा पूरी नहीं निकलेगा तो परिमेय नहीं है। अब इसको देखिएगा तो रूट दो, रूट दो ऊपर में कट जाएगा, बचेगा कितना? केवल ऊपर में दो। तो क्या हो जाएगा? रूट से पूरा पूरी निकल गया तो इसको क्या बोलेंगे? परिमेय। क्या बोलेंगे? परिमेय। और सी में देखिए तो कह रहा है कि चार प्लस रूट फाइव, तो ये भी है एक परिमेय और एक अपरिमेय। तो परिमेय और अपरिमेय का योगफल क्या होता है? अपरिमेय होता है। तो ये भी क्या हो गया? अपरिमेय। और रूट डी नंबर में देखते हैं रूट छः, माने पूरा पूरी रूट से बाहर नहीं निकला है तो इसको क्या बोलेंगे? अपरिमेय। मतलब जो रूट से पूरा पूरी बाहर निकल जाएगा वही क्या होता है? परिमेय। तो ऑप्शन कौन नंबर हो जाएगा? बी। ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा? बी, पहला का बी। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरा नंबर। किसी धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी के लिए ए कौमा बी का एच सी एफ अर्थात म स गुने ल स निम्नलिखित में कौन सा संबंध होता है? तो आप लोग पहला चैप्टर में पढ़ेंगे रियल नंबर में, वास्तविक संख्या में, कि म स गुने ल स, म स गुने ल स बराबर क्या होता है? म स गुने ल स बराबर क्या होता है? तो पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, मतलब ए पहली संख्या और बी क्या दूसरी संख्या। तो म स गुने ल स, म स गुने ल स बराबर क्या होता है? तो पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, मतलब ए गुने बी, ए गुने बी। तो ऑप्शन कौन हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी, ए गुने बी। चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरा क्वेश्चन।
खरा घात एक वाले बहुपद कहलाते हैं। घात एक वाले बहुपद क्या कहलाते हैं? तो रैखिक बहुपद। घात एक वाला बहुपद क्या कहलाता है? रैखिक बहुपद। और यदि घात दो रहता, क्या रहता? घात कितना रहता? दो। घात का मतलब पावर, घात का मतलब पावर दो रहता तो बोलते हैं द्विघातीय बहुपद। अगर घात रहता तीन तो क्या बोलते हैं? त्रिघातीय बहुपद। मतलब जितना घात रहेगा उसको हम लोग उतना घातीय बहुपद बोलते हैं। एक घात वाले बहुपद को एक घातीय बहुपद या रैखिक बहुपद कहते हैं। रैखिक बहुपद या एक घातीय बहुपद। आप लोग को अच्छी से समझ में आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा नंबर, त्रिघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप होता है। त्रिघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप होता है तो त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप A x cube plus B x square plus C x plus D होता है। त्रिघात का पूछेगा तो क्या होगा सर, जरा बता दीजिए तो। तो A x cube plus B x square plus C x plus D, तो option number C, option number C कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। त्रिघात का पूछेगा तो क्या हो जाएगा? त्रिघात का पूछेगा तो क्या बताइएगा? त्रिघात का क्या होता है? ए एक्स का क्यू अब प्लस में बी एक्स स्क्वायर अब प्लस में क्या होता है? सी एक्स अब प्लस में क्या हो जाएगा? डी। त्रिघात का पूछेगा तो A x cube plus B x square plus C x plus में क्या डी होगा। लेकिन अगर ये पूछता हमसे द्विघात का, किसका पूछता? द्विघात का, तो बोलते हैं A x square plus B x अब प्लस में सी, क्या होता है? प्लस में सी, प्लस में सी। द्विघात बहुपद का व्यापक रूप पूछता, व्यापक रूप पूछता तो बोलते हैं A x square plus B x plus C, B x plus C. अगर हमसे ये पूछता है एक घात का तो क्या बोलते हैं? ए एक्स प्लस बी, क्या बोलते हैं? ए एक्स प्लस बी। एक घात का पूछेगा तो क्या होगा व्यापक रूप? A x plus C, x A x plus B. चलिए आगे बढ़ते हैं, आप लोग को अच्छा से समझ में आ रहा होगा। पांचवा क्वेश्चन, साइन ए बराबर दिया है तीन बट्टे पाँच, साइन ए बराबर क्या दे दिया है? एक बट्टे सॉरी तीन बट्टे पाँच। तो कॉस हमसे पूछ रहा है, कॉस हमसे पूछ रहा है, तो चलिए इसको बनाकर दिखाते हैं हम। साइन दिया है तीन बट्टे चार, साइन क्या दिया है? तीन बट्टे चार, साइन क्या दिया है? तीन बट्टे चार। तो इसको हम सोल्व करते हैं। साइन कितना दे दिया है? तीन बट्टे चार दिया है। साइन कितना दिया है? साइन थीटा बराबर साइन ए बराबर दे दिया है तीन बट्टे चार। मतलब साइन क्या होता है? पी बट्टे एच होता है, पी ऊपर वाला पी या नीचे वाला एच। तो क्या निकालेंगे? पी एच दिया है तो क्या निकालेंगे? बी। क्या निकालिएगा? बी। तो बी कैसे निकलेगा? तो एच एस को बी बराबर होता है root under H square minus P square. तो एच का मान कितना? चार। तो चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह और माइनस पी का मान कितना? तीन। तो तीन का स्क्वायर कितना? नौ। सोलह में से गया कितना? नौ। तो कितना आएगा? सात। मतलब रूट में कितना गया? सात। अभी तो बाहर नहीं निकलेगा। तो बी का मान कितना गया? सात। बी का मान रूट में सात। तो कॉस पूछ रहा है, कॉस थीटा, तो कॉस ए बराबर क्या हो जाएगा? तो कॉस होता है बी या बटे क्या होता है? एच। तो बी का मान कितना? रूट में कितना? सात है। रूट में कितना है? सात है। अब बटे एच, एच का मान कितना इसमें है? चार है। तो रूट सात बटे चार, रूट सात बटे चार।
तो ऑप्शन नंबर तो ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर रूट सात बटे चार, रूट सात बटे चार, माने ऑप्शन नंबर कितना? D, option number D, root सात बटे चार। चलिए आप लोग को अच्छी से समझ में आ रहा होगा, आगे बढ़ते हैं। छठा नंबर, टेन ए बराबर होता है, टेन ए बराबर होता है, जरा आप लोग बता दीजिए सर क्या होगा, टेन ए बराबर क्या होगा? तो टेन ए बराबर आप लोग पढ़े होंगे, टेन किसमें बदलता है? तो कॉस, सॉरी टेन किसमें बदलेगा? कॉट में। टेन किसमें बदला है? कॉट में। अब बदलता है कितना डिग्री पर? नब्बे डिग्री पर और दो सौ सत्तर डिग्री पर। नब्बे और कितना पर? दो सौ सत्तर पर बदल जाता है। तो टेन किसमें बदलेगा? कॉट में। कॉट टेन किसमें बदलता है सर? कॉट में। किसमें बदलता है सर? कॉट में। किसमें बदलेगा? कॉट में। तो कॉट नब्बे माइनस क्या हो जाएगा? थीटा। थीटा की जगह ए है तो ए हो जाएगा। कॉट नब्बे माइनस थीटा, मतलब टेन थीटा बराबर क्या होगा? कॉट नब्बे माइनस थीटा, कॉट नब्बे माइनस थीटा। तो ऑप्शन नंबर कितना? ए। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा? ए। ऑप्शन नंबर कितना? ए। चलिए आगे बढ़ते हैं सातवां नंबर। करा किसी बिंदु की एक्स अक्ष से दूरी क्या कहलाती है? तो एक्स अक्ष से दूरी पूछेगा, किससे पूछ रहा है? एक्स अक्ष से दूरी, तो बोलेंगे बाई नियामक। क्या बोलेंगे? बाई नियामक। एक्स अक्ष से पूछेगा दूरी तो क्या बोलेंगे? बाई नियामक, या बाई नियामक को बोलते हैं कोटि। बाई नियामक क्या बोलते हैं? कोटि। बाई नियामक को ही क्या बोलते हैं? कोटि। क्या बोलते हैं? कोटि। जब एक्स अक्ष से दूरी पूछेगा तो क्या बोलेंगे? बाई नियामक, या उसे बोलते हैं कोटि। बाई नियामक क्या बोलते हैं? कोटि। लेकिन अगर यही पूछता हमसे बाई अक्ष से दूरी तो बोलते हैं एक्स नियामक। क्या बोलते हैं? एक्स नियामक। और एक्स नियामक क्या बोलते हैं? भुज। एक्स नियामक क्या बोलते हैं? भुज। क्या बोलते हैं? भुज। आप लोग को ये समझ में आ गया। एक्स कहेगा एक्स अक्ष से दूरी तो क्या बोलिएगा? बाई नियामक। बाई नियामक को क्या बोलते हैं? कोटि। क्या बोलते हैं? कोटि। और पूछेगा बाई अक्ष से दूरी तो क्या बोलेंगे? एक्स नियामक। एक्स नियामक क्या बोलते हैं? भुज। एक्स नियामक क्या बोलते हैं? भुज। चलिए तो ऑप्शन नंबर सात का कौन हो जाएगा? तो पूछ रहा है एक्स अक्ष से दूरी तो बाई नियामक। बाई नियामक क्या बोलते हैं? भुज या कोटि, तो बोलते हैं कोटि। क्या बोलते हैं? कोटि। तो ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आठवां नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र है? वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र है। तो वृत्त के क्षेत्रफल क्या होता है? वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? तो पाई आर स्क्वायर होता है। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर. वृत्त का क्षेत्रफल बोलेगा तो क्या बोलेंगे? पाई आर स्क्वायर. वृत्त की त्रिज्या को दर्शाते किससे हैं? आर से। वृत्त की त्रिज्या को दर्शाते किससे? आर से। वृत्त का परिधि पूछेगा तो टू पाई आर. वृत्त का परिधि क्या होता है? Two pi r, two pi r. और इसको हम रूप करेंगे तो टू आर को क्या बोलते हैं? टू are अगर एक साथ रहेगा टू और are, to are और गुने इसको हम लिख सकते हैं क्या? पाई। टू are गुने क्या लिख सकते हैं? पाई। टू और आर को एक जगह रख दिए तो टू are गुने क्या लिखेंगे? पाई। और टू are को क्या बोलते हैं? डी गुने पाई, माने पाई डी भी बोल सकते हैं। वृत्त का परिधि क्या होता है? पाई डी। पाई डी। वृत्त का परिधि क्या होता है? पाई डी। क्या हो जाएगा? पाई डी। चलिए लेकिन यहाँ क्षेत्रफल पूछा तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? पाई आर स्क्वायर. क्षेत्रफल क्या होगा? पाई आर स्क्वायर.
अगर हमसे पूछता वृत्त का व्यास बराबर तो क्या बोलते हैं? टू आर। वृत्त का व्यास बराबर क्या होता है? टू आर, माने टू गुने त्रिज्या। अगर त्रिज्या पूछता तो डी बटे क्या होता है? टू, माने व्यास का क्या होता है? आधा। त्रिज्या क्या होता है? व्यास का आधा। चलिए आप लोग को अच्छी से चीज़ें समझ में आ रही होगी। नौवां नंबर पर आइए, नौ नंबर करा संचयी बारंबारता वक्र कहलाती है। मतलब संचयी बारंबारता वक्र को क्या कहते हैं? वक्र को क्या कहते हैं? और यह एग्जाम में बहुते बार पूछा हुआ है। तो तोरण क्या बोलते हैं? तोरण बोलते हैं। तोरण, तोरण क्या बोलते हैं? तोरण, तोरण बोलते हैं। तोरण। संचयी बारंबारता वक्र क्या कहलाती है? तोरण। एकदम ध्यान से इसको रट जाइए, रट जाइए, रट जाइए सर। क्या इसको बोलते हैं? तोरण। संचयी बारंबारता कई एक बार पूछा है, कई एक बार पूछा हुआ है। संचयी बारंबारता वक्र क्या कहलाती है? तोरण कहलाती है, तोरण कहलाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दस नंबर करा यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम दो धनात्मक पूर्णांकों निम्न में से किसे परिकलित करने का तकनीक है? माने यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम दो धनात्मक पूर्णांकों में से किसे ज्ञात करने का विधि, किसे ज्ञात करने का एक तकनीक है, विधि है। तो मस क्या ज्ञात करते हैं? मस। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से क्या ज्ञात करते हैं? मस। क्या ज्ञात करते हैं? मस। चलिए आप लोग को अच्छी समझ में आ रहा होगा, आगे बढ़ते हैं सर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, थोड़ा सा जूम करते हैं। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि एक रैखिक समीकरण युग्म जिसका कोई हल नहीं होता वह कहलाता है। कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं है। तो बोलिए कोई हल किसका नहीं होता है? तो कोई हल किसका नहीं होता है? तो असंगत का। किसका? असंगत का कोई हल नहीं होता है, कोई हल नहीं होता है। असंगत का कोई हल नहीं होता है, मतलब विरोधी का कोई हल नहीं होता है, विरोधी का कोई हल नहीं होता है। पूछेगा किसका कोई हल नहीं होता तो बोलेंगे विरोधी का या असंगत का, विरोधी का या असंगत का। इसका जब ग्राफ पूछेगा तो क्या बोलेंगे? समानांतर। ग्राफ क्या होता है? समानांतर। ग्राफ कैसा होता है इसका? समानांतर। मतलब असंगत और विरोधी का, असंगत का ही दूसरा नाम क्या है? विरोधी। और विरोधी का ग्राफ कैसा होता है? समानांतर, समानांतर, समानांतर होता है। और इसका पूछेगा कि शर्त क्या होता है तो A one by A two बराबर होता है B one by B two, लेकिन नॉट इक्वल टू क्या होता है? C one by C two, A C one by C two. मतलब A one by A two बराबर होता है B one by B two का, लेकिन नॉट बराबर होता है C one by C two का। चलिए आप लोग को चीज़ों को बढ़िया समझ में आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बारहवां नंबर क्वेश्चन, टेन पैंतालीस का मान ज्ञात कीजिए। टेन पैंतालीस का मान क्या होता है जरा बता दीजिए सर, क्या होता है? तो टेन पैंतालीस कितना होता है? एक होता है। टेन पैंतालीस का मान कितना होता है? एक होता है। टेन पैंतालीस का मान कितना? एक। अगर टेन हमसे पूछता, रहने दीजिए ज़्यादा नहीं बोलेंगे। टेन पैंतालीस का मान कितना? एक।
चलिए आगे बढ़ते हैं तेरह number, cosec square A minus one का मान ज्ञात कीजिए। Cosec square A minus one का मान ज्ञात कीजिए, क्या होता है? तो कॉसेक स्क्वायर माइनस वन बराबर क्या होता है? तो कॉट स्क्वायर थीटा। क्या होता है? कॉट स्क्वायर थीटा होता है। Cosec square theta minus one बराबर क्या हो जाएगा? Cot square theta. क्यों? क्योंकि कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस, चलिए हम इसको सॉल्व करके आप लोग दिखाते हैं। चलिए हम लोग जानते हैं cosec square theta minus cot square theta बराबर कितना होता है? वन। कितना होता है? वन। अगर ये माइनस में कॉट स्क्वायर है, इसको अगर हम इधर लेके गए, अगर बराबर के इधर लेकर आएंगे तो उधर माइनस उधर आएगा तो प्लस में, ये इधर प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में, मतलब cosec square theta minus one equal to, उसको लेके इसको ले गए उधर तो हो गया माइनस, इसको ले गए वन को ले गए उधर तो हो गया माइनस, क्योंकि बराबर के जब इधर प्लस रहेगा उधर जाएगा तो माइनस, माइनस रहेगा तो प्लस। चलिए तो उसको अब लेके आ रहे हैं इधर तो क्या हो जाएगा, उधर माइनस में तक हो जाएगा कॉट स्क्वायर ए। क्या हो जाएगा? कॉट स्क्वायर ए, मतलब cos cosec square minus one, cosec square minus one बराबर क्या हो जाएगा? Cot square A, cot square A. चलिए आप लोग को समझ में आ गया होगा, आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन, कह रहा टेन छब्बीस डिग्री बटे कॉट चौंसठ डिग्री का मान ज्ञात कीजिए, मान ज्ञात कीजिए। तो इसका मान कितना आएगा? एक आएगा। कितना आएगा? एक आएगा। कैसे आएगा चलिए आप लोग को दिखाते हैं। चलिए टेन कितना था, टेन टेन कितना था, टेन टेन छब्बीस डिग्री बटे कितना था कॉट, कॉट कितना था टेन छब्बीस डिग्री बटे कॉट, टेन था छब्बीस डिग्री, कितना था टेन छब्बीस डिग्री मीटर गया टेन छब्बीस डिग्री अब बटे कॉट चौंसठ डिग्री, कितना डिग्री था चौंसठ डिग्री। जब इस टाइप का क्वेश्चन पूछ दे तो आप लोग क्या करना है कि पहले एंगल देख लीजिएगा। जब एंगल का मान, एंगल दोनों को जोड़ेंगे और नब्बे डिग्री हो जाए, दोनों को जोड़ने पर क्या डिग्री हो जाए, तो हम ध्यान समझिएगा इस टाइप का कैसे बनाइएगा। एंगल का योग कितना हो जाए नब्बे डिग्री, एंगल का योग क्या डिग्री हो जाए नब्बे डिग्री, दोनों को जोड़िएगा तो क्या डिग्री रहेगा नब्बे डिग्री। जैसे ही देखेंगे एंगल का मान आ गया नब्बे डिग्री जोड़ने पर, तो क्या करेंगे दोनों में से, इन दोनों में से कोई वो चेंज कर देंगे, इन दोनों में से कोई वो क्या करेंगे चेंज करेंगे। चेंज करने का मतलब बदल देंगे, या तो टेन को बदलेंगे तो टेन किसमें बदलेगा कॉट में, या कॉट को बदलेंगे तो किसमें बदलेगा टेन में। तो आपका जो मन करे उसको बदल दीजिए। अब बदलता है कितना पर नब्बे डिग्री पर, तो टेन को अगर बदलना है तो किसमें बदलेगा कॉट में, अगर कॉट को बदलना है किसमें बदलेगा टेन में। चलिए हम नीचे वाला कॉट को बदल रहे हैं, ऊपर में रह जाएगा टेन कितना छब्बीस डिग्री, अब बटे नीचे बदल रहे हैं कॉट को, तो कॉट किसमें बदलेगा टेन में, तो टेन क्या लिखेंगे तो टेन लिखेंगे नब्बे माइनस क्या हो जाएगा थीटा, थीटा की जाएगा कितना डिग्री चौंसठ डिग्री, टेन कितना आएगा टेन नब्बे माइनस चौंसठ, जब ऊपर में है टेन थीटा तो लिखिएगा टेन कई डिग्री, छब्बीस डिग्री, अब बटे नीचे में क्या आ गया जरा देख लीजिए तो टेन नब्बे में से गया चौंसठ, तो कितना आएगा छब्बीस डिग्री। तो ऊपर भी समान राशि नीचे भी समान राशि तो कट जाता है, तो कटने के बाद इसका मान कितना आएगा एक, कितना आएगा एक। आप लोग को समझ में आ, जब सबसे पहले क्या देखिएगा एंगल, क्या देखेंगे एंगल, एंगल आ गया नब्बे डिग्री। जैसे ही समझ जाएंगे नब्बे डिग्री आ गया तो दोनों में से कोई वो क्या करना है चेंज कर देना है, बदल देना है। अब बदलता क्या डिग्री पर, नब्बे डिग्री पर बदलना नब्बे डिग्री पर, तो ऊपर वाला बदलिए टेन को तो कॉट में बदलाएगा, या कॉट को बदलेंगे तो टेन में बदलेगा, दोनों में से कोई एक ही बदलना है, बदल दीजिएगा। तो हम कॉट को बदलें तो कॉट किसमें बदलेगा तो टेन में, तो टेन नब्बे माइनस क्या हो जाएगा थीटा, और थीटा जाएगा कितना डिग्री चौंसठ डिग्री, घटा दिए आ गया एक। चलिए आगे बढ़ते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि M one X two plus M two X one com बटे M one plus M two comma M Y one by M one M one by two plus Y two M two बटे M one plus M two क्या कहलाता है? तो विभाजन सूत्र। क्या कहलाता है? विभाजन सूत्र। कौन सूत्र कहलाएगा? विभाजन सूत्र। कौन सूत्र? विभाजन सूत्र। अब विभाजन में विभाजन सूत्र कैसा सूत्र? विभाजन सूत्र। विभाजन में भी कहेगा तो कौन विभाजन? अंतर विभाजन। कैसा विभाजन? अंतर विभाजन, क्योंकि जब प्लस रहता है तो अंतर विभाजन, माइनस रहेगा तो बाह्य विभाजन, बाह्य विभाजन। चलिए आगे बढ़ते हैं। सोलह नंबर करा बिंदु P X one comma Y one और Q X two comma Y two के बीच की दूरी ज्ञात करें। तो जब बीच की दूरी ज्ञात कीजिएगा दूरी का सूत्र आ जाएगा क्या? तो दूरी सूत्र हो जाएगा कितना? तो रूट अंडर, दूरी सूत्र क्या होगा? Root under X one minus X two का क्या हो जाएगा? Whole square. X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का क्या हो जाएगा? Whole square. दूरी सूत्र जब भी पूछेगा दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र क्या बोलिएगा? रूट अंडर एक्स वन में एक्स टू क्या करिएगा? घटा दीजिएगा, उसका होल स्क्वायर कर देंगे। एक्स वन में एक्स टू क्या करेंगे? घटा देंगे, उसका होल स्क्वायर करेंगे। अब बीच में देंगे प्लस, और फिर वाई वन में वाई टू क्या करेंगे? घटा देंगे और उसका स्क्वायर कर देंगे। तो X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर। रटना नहीं बल्कि समझना है। एक्स वन में एक्स टू क्या कीजिएगा? घटा दीजिएगा। एक्स वन में एक्स टू क्या करेंगे? घटा देंगे और उसका होल स्क्वायर कर देंगे। अब प्लस देंगे बीच में, दोनों के बीच में प्लस देंगे। अब वाई वन बाई टू क्या करेंगे? घटा देंगे। या आप पहले भी लिख सकते हैं एक्स टू, तो एक्स टू में एक्स वन घटा दीजिएगा। एक्स टू में माने एक समान राशि एक्स वाले को एक साथ रख कर, माने दो गो है तो एगो एक्स वन एगो एक्स टू को रख कर घटा देंगे और उसका होल स्क्वायर करेंगे, बीच में प्लस देंगे। अब Y one Y two minus Y one, Y two minus Y one का होल स्क्वायर करेंगे और उसको रूट अंडर कर देंगे। चलिए आगे समझ में आ गया होगा, आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर करा दो त्रिभुज में संगत कोण बराबर है, दो त्रिभुज संगत कोण बराबर है तथा संगत भुजाएं एक ही अनुपात में है, संगत भुजाएं एक ही अनुपात में है, तो इन दोनों त्रिभुजों के क्या कहलाएंगे? तो इन दोनों त्रिभुज क्या कहलाएंगे? तो ये दोनों त्रिभुज क्या कहलाएंगे? समरूप कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे सर? समरूप कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे सर? समरूप। जब दो त्रिभुज के संगत कोण बराबर होता है और उस भुजाएं क्या होती है? एक ही अनुपात में होती है, उन्हें भुजाएं समानुपाती होती है, तो उसको हम दोनों त्रिभुज को क्या बोलेंगे? समरूप। क्या बोल देंगे सर? समरूप बोल देंगे। क्या बोलेंगे? समरूप बोलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अट्ठारह नंबर। एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग अन्य शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर है, यह प्रमेय किसने कहा था? किसने बोले थे? एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का जो वर्ग होता है वो अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के क्या होता है? तो बराबर होता है। क्या होता है? बराबर होता है। यह प्रमेय किसने दिया था? तो थेल्स सॉरी पाइथागोरस प्रमेय ने। कौन बोले थे? पाइथागोरस महोदय ने। पाइथागोरस महोदय ने। कौन बोले थे सर? पाइथागोरस महोदय। पाइथागोरस महोदय। और उन्होंने कैसे बताए? तो समकोण त्रिभुज एक रहेगा उठल, एक रहेगा सुतल, ये रहेगा सुतल, एक क्या रहेगा उठल। उठल और सुतल के बीच क्या डिग्री बनाएंगे? नब्बे डिग्री। यहाँ से वो लटका देंगे, वो लटका देंगे। और नब्बे के सामने वाला क्या हो जाएगा? कर्ण। नब्बे के सामने वाला कर्ण, जिसको भी थीटा या कोण मानेंगे उसके सामने वाला पी माने लंब, और जो शेष बच गया आधार मतलब बी। और बोलें कि जो कर्ण होगा ना, कर्ण का जब स्क्वायर करेंगे तो जो शेष दो बचा माने लंब और आधार बचा उसके वर्गों के योग के बराबर होता है। मतलब एच स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर प्लस क्या होता है? B square, P square plus B square होता है। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या है? तो पाइथागोरस प्रमेय है कि कर्ण का वर्ग माने एच स्क्वायर अन्य दो भुजाओं, अन्य दो भुजा कौन? पी और बी के वर्गों के योग के बराबर होता है, माने एच स्क्वायर बराबर P square plus B square. क्या किसका प्रमेय है? तो बोलेंगे पाइथागोरस प्रमेय। कौन प्रमेय? पाइथागोरस प्रमेय। चलिए आप लोग को चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही होगी, आगे बढ़ते हैं। करा उन्नीस number, three point five centimetre, three point five centimetre त्रिज्या वाले अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करें। त्रिज्या अर्धगोला है, कौची है? अर्धगोला है, उसका त्रिज्या दिले कितना? थ्री पॉइंट फाइव, मतलब आर दिया हुआ है कितना? पैंतीस बटे दस, पैंतीस बटे कितना दिले है? दस। इसको काटेंगे तो कितना बार में कटेगा? सात पच्चे पैंतीस, पाँच दूना दस, मैंने सात बटे कितना? दो। तो हमसे पूछ क्या रहा है? वक्र अर्धगोला का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। तो अर्धगोला का बोलिएगा वक्र तो क्या होता है? तो two pi r square, two pi r square. अर्धगोला का जब वक्र बोलेगा तो क्या बोलेंगे? Two pi r square, two pi r square. और जब संपूर्ण बोलेगा तो बोल दीजिएगा three pi r square, three pi r square. संपूर्ण बोलेगा तो क्या बोलेगा? Three pi are square. अब बोलेगा वक्र तो क्या बोलेंगे? वक्र या पासर्व तो टू पाई आर स्क्वायर. चलिए अब वाइट पेज पर चलते हैं, वाइट पेज पर चलते हैं। हाँ, यहाँ पर समझने में दिक्कत होगा, आगे बढ़ते हैं। वाइट पेज पर यहाँ पर इतना में देख लीजिएगा, उसके बाद आगे बढ़ते हैं, वाइट पेज पर चलते हैं। आर बराबर कितना आ गया? सात बट्टे दो। और अर्धगोला का निकालना क्या है? तो निकालना हमें है वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। चलिए आगे बढ़ते हैं जरा।
तो हमें क्या दिया था सर जरा बता दीजिए तो। तो अर्धगोला का लिख कर के आया था आर कितना, सात बट्टे दो आ गया था, सात बट्टे दो। और क्षेत्रफल निकालना, क्या निकालना है, अर्धगोला का क्षेत्रफल, तो क्या होता है टू पाई आर स्क्वायर होता है, टू पाई आर स्क्वायर होता है। जरा रख दीजिए तो टू गुने पाई, पाई का मान कितना तो बाईस बट्टे सात, और गुने आर का मान कितना था सात बट्टे दो, और गुने सात बट्टे दो, एक सात से एक सात कट जाएगा, एक सात से एक सात कट गया, दो से दो कट जाएगा, और ग्यारह दूना कितना हो जाएगा बाईस। अब इस सात ऊपर में है, ग्यारह ऊपर में है, तो गुना करेंगे तो कितना आएगा, तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सतहत्तर माने सतहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर, सतहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। आप लोग अच्छा से काटिएगा, मेरा उधर नहीं गया इधर चलाया है। आप लोग अच्छा से काटिएगा, कितना आएगा, एक सतहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप लोग को समझ में आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन, बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकता का योग कितना होता है। तो किसी भी किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योगफल कितना होता है, तो एक होता है। कितना होता है सर जरा बता दीजिए, तो एक होता है। कितना होता है, एक होता है। किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योगफल कितना होता है, एक होता है। कितना होता है, एक होता है। जब पूछेगा प्रायिकता का न्यूनतम मान तो कितना, जीरो, जीरो। प्रायिकता का न्यूनतम मान कम से कम सबसे कम कितना मान, जीरो। और अधिकतम मान पूछेगा तो एक, अधिकतम मान पूछेगा तो एक। प्रायिकता का मान अधिकतम मान कहेगा तो कितना, एक। और प्रायिकता का मान कहाँ से कहाँ, तो जीरो से एक के बीच, जीरो से एक के बीच। जीरो भी हो सकता है, एक भी हो सकता है, और इन दोनों के बीच भी हो सकता है, बीच भी हो सकता है। लेकिन प्रायिकता का मान कभी भी एक से ज़्यादा नहीं होता, एक से ज़्यादा नहीं होता है और जीरो से कम नहीं होता है। प्रायिकता का मान जीरो से कभी भी कम नहीं होता है और एक से ज़्यादा नहीं होता है, एक से ज़्यादा नहीं होता है। असंभव की पूछेगा कि असंभव घटना की प्रायिकता क्या होती है, तो जीरो बोलेंगे। असंभव घटना की प्रायिकता क्या, जीरो। असंभव घटना की प्रायिकता क्या, जीरो। और संभव का पूछेगा, संभव का मतलब निश्चित, क्या होता है, निश्चित। निश्चित घटना की प्रायिकता क्या बोलेंगे, एक। संभव या निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होती है, एक होती है। क्या होती है, एक होती है, एक होती है। और बता दे रहे हैं प्रायिकता बराबर क्या होता है, तो एन ई बटे एन एस, एन ई बटे क्या, एन एस, एन ई बटे एन एस। प्रायिकता बोलेगा तो क्या बोलेंगे, अगर पी ई का प्रायिकता निकालना है, पी ई का, किसका, पी ई का प्रायिकता निकालना है, तो जिसका निकालेगा पूछेगा प्रायिकता उसको रखेंगे ऊपर, तो एन ई अब बटे क्या हो जाएगा, एन एस, एन ई बटे एन एस, मतलब एन ई का निकालना है, जिसको निकालना है उसकी प्रायिकता उसकी संख्या को रखेगा ऊपर, और कुल संख्या कहाँ रखेंगे, नीचे। कुल संख्या कहाँ रखेंगे, नीचे। जिसका भी प्रायिकता निकालेगा उसको कहाँ रखेगा, ऊपर में, या कुल को कहाँ रखेगा, नीचे में। तो प्रायिकता का सूत्र हो गया पी ई बराबर एन ई बटे एन एस, पी ई बराबर एन ई बटे एन एस।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव इतना ही तक था, बीस ही था, आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम लोग अगला वीडियो में मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। मिलेंगे, फिर मिलेंगे इसी चैनल पर, बने रहिएगा। और यदि नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और अच्छे से डिटेल से जानना है तो कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा, ताकि हम बोर्ड पर आप लोग को बता सकें।